हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम क्लास फोर्थ के सब्जेक्ट सोशल स्टडीज़ के वीक नंबर 25 की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे, जो कि नॉर्थ दिल्ली म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के द्वारा दी गई है। बच्चों, आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है our national symbols. तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन है fill in the blanks using correct words. बच्चों, यहाँ पर सही वर्ड्स को चूज करके ब्लैंक्स को फिल करिए। तो बच्चों, वर्ड्स है national song, national emblem, peace and truth, saffron. तो बच्चों, फर्स्ट है colour in the national flag is a symbol of sacrifice and bravery. National flag में it means राष्ट्रीय ध्वज में जो रंग है वो किसका सिंबल है, प्रतीक है? सेक्रीफाइस, त्याग और बहादुरी का। तो बच्चों, कौन सा कलर है? सैफरन। सैफरन कहते हैं केसरिया रंग को, तो यहाँ पर लिखेंगे सैफरन। नेक्स्ट है white colour in the national flag signifies. National flag में सफ़ेद रंग किसका प्रतीक है? तो बच्चों, किसको सिग्निफाई करता है? पीस एंड ट्रुथ को, शांति और सच्चाई को। तो यहाँ पर लिखेंगे। Next, the symbol of four lion taken from the Ashoka pillar is our. Ashoka स्तंभ से लिया गया चार शेरों का प्रतीक क्या है हमारा? हमारा national emblem. It means national चिन्ह है, राष्ट्रीय चिन्ह है। वंदे मातरम इज our. Vande Mataram हमारा क्या है? नेशनल सॉन्ग है, it means राष्ट्रीय गीत है। तो यहाँ पर लिखेंगे। अब है question number two, read the following statements carefully. दिए गए स्टेटमेंट्स को ध्यान से पढ़िए एंड मार्क ट्रू और फॉल्स। बच्चों, यहाँ पर आपको ट्रू और फॉल्स लिखना है। First, the national flag has three colours. हमारे राष्ट्रीय ध्वज में तीन रंग होते हैं, बिल्कुल सही बात है, यहाँ पर ट्रू लिखेंगे। The green colour in the national flag symbolize happiness. हमारे राष्ट्रीय ध्वज में हरा रंग खुशहाली का प्रतीक है, तो बच्चों बिल्कुल सही बात है, यहाँ पर ट्रू लिखेंगे। The circle in the middle of the white strip in the national flag is a symbol of progress. राष्ट्रीय ध्वज के बीच में जो सर्कल है वह उन्नति का प्रतीक है, तो बच्चों बिल्कुल सही बात है, यहाँ पर ट्रू लिखेंगे। The national song was written by Gurudev Rabindranath Tagore. हमारे नेशनल सॉन्ग को गुरुदेव रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा लिखा गया, तो बच्चों गलत है, यहाँ पर फॉल्स लिखेंगे। किसने लिखा है? बंकिम चंद्र चटर्जी ने। और गुरुदेव रविन्द्रनाथ टैगोर ने क्या लिखा है? हमारा नेशनल एंथम लिखा है, it means राष्ट्रगान लिखा है। नेक्स्ट है write the things we should keep in mind while singing the national anthem. जब हम अपना नेशनल एंथम गाते हैं तो हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? तो बच्चों आंसर है we should give respect by standing in attention position with silence while singing the national anthem. जब हम नेशनल एंथम को गाते हैं तो हमें शांत मुद्रा में, सावधान की स्थिति में अपने नेशनल एंथम को सम्मान देना चाहिए। It means सम्मान पूर्वक गाना चाहिए।
अब है बच्चों question number 4, draw and colour the national flag of India. यहाँ पर बच्चों नेशनल फ्लैग की पिक्चर ड्रॉ करनी है और इसमें सुंदर से रंग भरने हैं। Life skill, hand washing. Dear children, प्यारे बच्चों, we should wash our hands properly before eating food, after eating food, after going to toilet etcetera to avoid disease. हमें बीमारियों से बचने के लिए अपने हाथों को खाना खाने से पहले, खाना खाने के बाद, टॉयलेट जाने के बाद आदि समय पर हमें धोना चाहिए। Wet your hands and apply enough soap to make a nice lather. बच्चों आपको अपने हाथों को अच्छे से साबुन से धोना चाहिए। सबसे पहले गीला करना चाहिए, उसके बाद साबुन लगानी चाहिए। रब द पाम्स टुगेदर, अपनी हथेलियों को रगड़ें। Rub the back of the hands, उसके बाद हाथों की जो उल्टी तरफ है, इट मीन्स बैक साइड को रगड़ें। इंटरलेस योर फिंगर्स, उसके बाद बच्चों अपनी उंगलियों के बीच में रगड़ें। क्लीन द थंब, अपने अंगूठे को साफ करें। Rub the palms with your finger, अपनी उंगलियों से अपनी हथेलियों को रगड़ें। Discuss this with your parents today. बच्चों आज आप इस सबको अपने पेरेंट्स के साथ डिस्कस करेंगे। Make a video on how to wash hands properly. और बच्चों अपने हाथों को कैसे धोएँ इसके लिए आप एक वीडियो बनाएँगे। संस्कार शाला। The beautiful thing about learning is, सीखने की सबसे सुंदर बात, सबसे अच्छी बात यह है that no one can take it away from you, कि आपसे इसे कोई नहीं ले सकता है। फूड एंड ड्रिंक में आज आप क्या लेंगे? Always heat your food before you eat in winter. सर्दियों में खाने से पहले अपने भोजन को गर्म करें। एक्टिविटी, ड्रॉ और post list of 5 things you eat frequently in winter. सर्दियों में आप जो भी चीज़ें खाते हैं, आप बच्चों उनमें से 5 चीज़ों की एक लिस्ट बनाएँगे और उनकी पिक्चर ड्रॉ करेंगे और उसे पेस्ट करेंगे। Game, play word building of eatable items. बच्चे जो खाने वाले पदार्थ होते हैं, आइटम होते हैं, आप उनके नाम की क्या बनाना है आपको, वर्ड बिल्डिंग वाला गेम खेलना है, उनके नाम जो है बोलने हैं with the last letter of the word. अब बच्चे जो वर्ड है उसका लास्ट लेटर है, start with the word tomato. तो बच्चों आपको प्रत्येक वर्ड में क्या करना है, जो लास्ट लेटर है उससे न्यू वर्ड बनाना है और आपको शुरुआत करनी है टमाटो वर्ड से। Daily routine, include the following habits in your daily routine. दी गई हैबिट्स को आप अपने डेली रूटीन में इंक्लूड करेंगे, शामिल करेंगे। Begin your day by greeting your parents. अपने पेरेंट्स को अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। Brush your teeth twice a day. दिन में 2 बार दांतों को ब्रश करें। टेक अ बाथ डेली, रोजाना नहाएं। ड्रिंक प्लेंटी ऑफ वाटर, पर्याप्त मात्रा में पानी पिएं। And eat a balance diet, और संतुलित आहार लें। अवॉइड टचिंग योर फेस, अपने चेहरे को छूने से बचें। And wash your hands frequently, और नियमित रूप से अपने हाथों को धोएं। Complete your homework on time, और अपना कार्य समय से करें।
Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.